ओम नमो भगवते वासुदेवाया अरे कृष्णा तो आज हम पढ़ेंगे भगवत गीता से अध्याय तेरह और असलोक संख्या तीस असलोक बोट पे दिख रहा है आप लोग साथ में उचारन कर सकते हैं प्रकिर्टे प्रकिर्टे वचो करमानी क्रिये मानानी सर्वशह या पस्यती तथा आत्मानम करतारं स्वपस्यती प्रकिर्टे वचो करमानी क्रिये मानानी सर्वशह या पस्यती तथा आत्मानम करतारं स्वपस्यती प्रकिर्टे वचो करमानी क्रिये मानानी सर्वशह या पस्यती तथा आत्मानम करतारं स्वपस्यती प्रकिर्टे वचो करमानी क्रिये मानानी सर्वशह या पस्यती तथा आत्मानम करतारं स्वपस्यती प्रकिर्टे वचो करमानी क्रिये मानानी सर्वशह या पस्यती सा आत्मानम करतारं स्वपस्यती प्रकिर्टे वचो करमानी क्रिये मानानी सर्वशह या पस्यती तथा आत्मानम करतारं स्वपस्यती सब्दार्ट प्रकिर्टिया प्रकिर्टी द्वारा एव निश्चे ही चो भी करमानी कारिये क्रिये मानानी संपन किये गए सर्वशह सभी परकार से यह जो पस्यती देखता है तथा भी आत्मानम अपने आपको और करतारं और करता सह व पस्यती अच्छी तरह से देखता है अनुवाद और तात्पर ये ही डिवेन ग्रेस एसी भक्तितान स्वामी सिलपरुपाद जी के दौरा सिलपरुपाद की अनुवाद इस परकार है जो यह देखता है कि सारे कार्ड शरीर दौरा संपन किये जाते हैं जिसकी उत्पती परकृति से हुई है और जो देखता है कि आत्मा कुछ भी नहीं करता वही अथार्थ में देखता है ताट पढ़िए यह शरीर परमात्मा के निर्देशाtt अनुसार प्रकृत्थी द्वरा बनाया गया है और मनुष्य के शरीर के जितने भी कार्ज सम्पन होते हैं वे उसके द्वरा नहीं किया जाते हैं नहीं किये जाते, मनुस्य जो भी करता है, चाहे सुख के लिए करे या दुख के लिए, वह सारीरिक रचना के कारण उसे करने के लिए वाद्दे होता है, लेकिन आत्मा इन सारीरिक कार्जों से बिलग रहता है, यह सरीर मनुस्यों को पुर्व इक्षाओं के अनुसार प्रा एक चाओ के कारण ही मनुष से दुख भोगता है या सुक पाता है जब जीब में यह दिवय दिर्ष्टि उत्मन हो जाती है तो वह सारी कार्जों से पिर्थक हो जाता है जिससे ऐसी दिर्ष्टि आ जाती है वही वास्तविक दिरश्टा है ओम ज्ञान तिम्रंधसे ज्ञान जना सलाकया चक्छूरून मिलतमेना तसमे स्री गुरु वे नमा स्री चैतन्य मनो विस्तम स्थापितमेना भूतले स्वेम रूपकदामयं ददाती स्वा पदंतिकं वंदेहं स्री गुरू स्री उतपत कमलं स्री गुरून भैष्णमामचा स्री रूपम साग जातम सगना रभूनातम वितमतम सजीवं साधवेतम साधभूतम परिजन सहितम कृष्ण चैतन्य देवं स्री राधा क्रिष्ण पादान सकना ललिता स्री विसाखा विताम स्चाव नमो विष्णु पदाय क्रिष्ण प्रिष्णा भूतले स्रीमते वक्ती विदानते स्वामनिती नामने नमस्ते सारसुती देवे गौर बानी परचारनी निवे से सुन्ने वादी पास चाते देसदारनी नमो महावदन्य कृष्ण प्रेम परदाई टे कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नामने गौर तिर से नम् हे कृष्न करुण सिंदू दीन बंदू जगत्पते गोपे सुपिका कांता राधा कांत नमस्तते तप्तकांचन गोर आंगी राधे बंदावने स्री ब्रिश्मानु सुते देवी प्रनमामी हरी प्रिये वांचा अकल्तर वेसचा किपासिंदु बेवचा पतिता नाम पावने ब्यो बैस्न बेव्यो नमो नमा जै स्री कृष्न चैतन्ने प्रवुनित्यानंद स्री अद्वैति गदादर स्री वासादी गौर बख्तिनु Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, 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 Hare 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 Krishna, अनुवाद मेरे पिछे दोचा आईए जो यहाँ देखता है कि सारे कार्ज सरीर दोरा संपन किये जाते हैं जिसकी उत्पती प्रकृति से हुई है और जो देखता है कि आत्मा कुछ भी नहीं करता वही अथार्थ में देखता है तो इस असलोक में बताया गया है कि प्रकृति के बारे में बात हुई है और सरीर के बारे में बात हुई है और किसके बारे में बात हुई है आत्मा के बारे में और किसके बारे में बात हुई है भगवान के बारे में भी बात हुई है यहां पर भगवान सब्द कहां पर आया है परकृतेव चौ। चौ। जो सब्द है इस स्लोक में वह परमात्मा को सुचित करता है इस स्लोक में बताया गए कि जो जो सरीर जो है ना सरीर यह भोतिक परकृति के दौरा परदान की गई है और यह सरीर भोतिक परकृति के दौरा परदान किया गया है और यह जो कार्ज करता है वह कार्ज कौन करते हैं सरीर करते हैं जिसको परमात्मा करवा रहे हैं यहां पे चौ का सब्द है परमात्मा तो एक तो सरीर है सरीर नस्वर होता है और आत्मा जो है वो नस्वर नहीं होता है यह बात को समझना ही अध्यात्मिक जीवन का पाला सीड़ी है सरीर और आत्मा में भेज जानना तो सरीर नस्वर होता है यह सभी को पता है और आत्मा जो है अमुर होता है वो नस्वर नहीं होता है तो सरीर हो गया आत्मा हो गई और परमात्मा परमात्मा के अंस होने के कारण आत्मा भी सास्वत है क्योंकि भगवान सास्वत है इसके लिए आत्मा भी सास्वत है और आत्मा इस सरीर में कईध है आत्मा क्या है यह सरीर में आत्मा कईद है जैसे पिंजरे में अगर आप पेरट को तोता को अगर कईद कर देते हैं तो पिंजरा को अगर आप सरीर मान लेंगे तो तोता आत्मा हो जाएगी तो आत्मा जो है ये सरीर में कईद है और यहां पर बतायागा कि जो ऐसा देखता है आत्मा, परमात्मा, सरीर ये सब में भेद को जो देख पाता है वो एक्चॉली में ग्यानी है ग्यानी का मतलब 99% परुपाजी बोलते हैं कि कल्यूग में जो है वो सारीर के अवधारना पर है सरीर के अधार पर अपने आपको पाचान करता है लेकिन जो सरीर के अधार पर पाचान करता है अपने आपको तो उसकी तुलना सास्त्रों में किसे की गई है किसे की गई है उसकी तुलना की गई है पसू से क्योंकि पसू भी अपने आपको तुलना किस से करते हैं सरीर से ही करते हैं तो सरीर से हमको उपर निकलने के लिए ज्यान की जरूरत है और वो ज्यान कैसे प्राप्त होगा अगर हम भगवत गिता परेंगे तो तो भगवत गिता यहाँ पर मिल रहा है जिसके पाँज भगवत गिता नहीं है वो बाहर जाके भगवत गिता ले सकते हैं और उसको पढ़िये तब यह सब ज्ञान आएगा नहीं तो किसी को कुछ नहीं पता है शरीर कोई ब्यक्ति मरता है तो आत्मा किदर जाती है यह किसी को कुछ नहीं पता है समझ गए यह पता कब चलेगा जब भगवत गिता एक ब्यक्ति पढ़ेगा तब पता चलेगा कैसे पता चलेगा तो भगवान भगवत गिता में बताते है यम यम ओपी अस्मरम भावं तेजेते अंते कले ब्रम तम तम एवेती कुंते या सदा तद भाव भाविता मढने के समय अगर एक व्यक्ति की जो इक्छा रहती है जो इक्छा करता है अपनी चेतना जो बना के रखता है उस सरीर में उसका उनकी जो आत्मा है वो ट्रांस्पर होता है उस सरीर को पराप्त करता है इसके लिए मरते समय अगर कोई भगवान कृष्ण को याद किया तो भगवान कृष्ण के दाम जाएंगे लेकिन अगर यह बहुतिक जो चीजों को याद किया तो बहुतिक सरेन मिलेगा तो यह सब ही ग्यान भगवत गीता में दिया गया है तो भगवत गीता वहाँ पे मिल रहा है बाहर स्टोल पे भगल में तो आप जिसके पास नहीं है उसको खरीदिये उसको पढ़िए 200 रुपिया हम इसे इंवेश्ट कर देते हैं कई चीजों में लेकिन हम गीता खरीदने के नाम पर गीता नहीं खरीदते हैं यह हमारी अज्ञानता है दुरुभाग्य भी है तो गीता खरीदिया और उसको पढ़िए तब पता आपको चलेगा यह सारी चीजे अगर आपको भगवान के धाम वाप जाना है तो क्या करना परेगा भगवान को अस्मरन करना परेगा ना और भगवान को अस्मरन करने का कल्यूग में बहुत ही सुन्दर और सरल रास्ता बताया गया है वो रास्ता क्या है? आन्त उट कया भटों का देख लिजी वो रास्ता है Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 तो यहाँ पर बताया है कि शरीर कुछ भी नहीं करता है स्वरी आतमा कुछ नहीं करता है यह समझ यह पहले ता आतमा को समझ गया आप वो सास्वत है और सरीर टेंपरोरी है लगिन ये टेंपरोरी होते हुए भी कुछ नहीं करता है नो करती तुम नो कर्मानी लोकस से स्रीजती परवू नो कर्म फल समयोगम स्वावावस से तु प्रवर्तते वहाँ पर भगवत गिता परेंगे पाजमा अध्याय में तो इस बात को बताया गया है नो कर्मानी जो ये शरीर है वो नहीं कर रही है शरी आत्मा नहीं कर रही है शरीर कर रही है सारे कार्ज इसको आप कैसे समझेंगे हमारा शरीर ही कर रहा है न जो कोई काम करते हैं मांजले की गीता उठाए तो ये शरीर उठा रहा है लेकिन इसके अंदर जो है आत्मा एक आरज नहीं कर और उपरा परकृति के अंदर शरीर आता है तो जो आत्मा है वो आत्मा शरीर में ये उपरा परकृति के साथ बहुत अनंत काल से रहने के कारण अपने आपको पहचान कर रहा है किसके साथ ये शरीर के साथ आत्मा और शरीर में अंतर जैसे आप बोलेंगे कि ये मेरा हाथ है यह आपका हाथ है लेकिन आप किधर है तो जो आप है वो आत्मा है तो यह आत्मा यह सरीर का अंदर जो है आया है और आने के कारण जो कार्ज जो हो रहा है इस सरीर के द्वारा उससे वो अपने आपको पहचान करता है लेकिन वो कार जात्मा नहीं करती है जैसे आप होटल में जाते हैं तो होटल में जाने के बाद आप क्या करते हैं आपके पास जो है मेन्नू रखा जाता है फूड मेन्नू होता है न तो फूड मेन्नू देखते हैं और उसको जो है आप देख के टिक कर देते हैं और आप बेटे रहते हैं लेकिन आपके पास जो है जो फूड को आपने सेलेक्ट किया जो भोजन को वो भोजन जो है वहां के होटल के जो वरकर है वो आपको आकर लेकर दे देता है आपने कुछ नहीं किया लेकिन आपने एक च तो इक्षा जो है बगवान की प्राप्ति के लिए करना परेगा, बगवान के धाम जाने के लिए करना परेगा, तब हम बगवान के धाम जाएंगे, अगर इक्षा आपने किया, कि हमको जो है मुंबई सहर में राना है, अच्छा कासा फ्लेट भी आई, सब कुछ है, अपने इस गर में अच्छिस रहेंगे, कोई टंसन नहीं है, तो फिर उसी घर में दोवारा जन्म लेना पड़ेगा, समझ गए, लेकिन वो गर में आप जन्म लेंगे, लेकिन इस रीर में नहीं लेंगे, क्योंकि अगर जो ब्यक्ति ये सरीर से भक्ति नहीं करता है उनको ये सरीर नहीं दिया जाता है उनको जो है ये सरीर त्यागने के बाद दो परकार की सरीर मिल सकता है एक भोतिक सरीर और एक अध्यात्मिक सरीर तो बहुतिक सरीर में 84 लाक योनियों में कोई एक सरीर मिलेगा और अध्यात्मिक सरीर मिलेगा था भगवन के दाम वो बेकती जाएगा तो अध्यात्मिक सरीर कैसे मिलेगा जब हम अध्यात्मिक इक्षा करेंगे तब अगर हम भोतिक एक्षा करेंगे तो हमको भोतिक सरीर मिलेगा तो जीव जो है यहां पे एक्षा किया और एक्षा किया तो जो है फेसिलिटी दिया गया हम एक्षा जब करते हैं तो एक्षा divworker आप बोलते हैं न जो भोतिक संसार को भगवान ने बनाया है क्यों बनाया है? इक्चा और दोईस हमने इक्चा किया आनन्द लेने का यहां पर बताया है तातपर्ज में देखिए इक्चा के इक्चाओं के अनुसार यहां पर बताया गया है कि इक्षा की पूर्ती के लिए सरीर मिलता है अगर इक्षा करेंगे कि मेरे को मांस खाना है तो प्रकृति के द्वरा जो है चीता और सिंग जो लाइन होता है उसका सरीर रखा हुआ है तो अगर इक्षा करेंगे कि हमको क्या करना है भगवत गीता परना है तो भगवान आपको ऐसे arrangement करेंगे कि आप बगवत गीता क्लास में बैठे हैं क्योंकि आपने कभी ना कभी इक्षा किया कि हमको गीता सुनना है तो गीता सुनने का जो फल मिलेगा वो फल जो है पर्मानेंट मिलेगा लेकिन भोतिक जो इक्षा करने की जो फल होती है वो temporary होती है और मिजरी वो दुख दायक होते है ते दुख दायक होता है और वो यहाँ पर प्रपाजी लिखते है कि वो जो ब्यक्ति है उनको वो दुख, फोर्स, पुर्वक उनको भोगना पड़ता है यह सरीर जो मिलता है ना यह सरीर यह भी बात को समझना जरूरी है यह सरीर जन में से लेकर और यंड तक केवल और केवल दुखी देता है समझ के भगवत किताम भगवान कहते है चतुर वीद्या बचंते माम जना सुकिर्टना अर्जुना आर्थो आर्थो तो जो हाँ वहाँ पर distrius वाला व्यक्ति एक आता है भगवान के पास तो अगर दुख से भी कोई व्यक्ति समझ लिया कि इस अंसान में बहुत दुख है तो भी अगर भगवान के पास आएगा तो दीरे दीरे जो है सुद होगा और सुद भक्ति करके भगवान के पास वापच जा सकता है तो हमको समझना परेगा ये अंसान में जो है समझना क्या? यहाँ ही दुख है, दुखाले और सासवत्म तो यह जो जब सरीर मिलता है तो हमको दुख भी मिलता है साथ में समझ गए जैसे कोई बैक्ति forced to accept miseries, बलपुरवक यहां पर बताएगा है बलपुरवक दुख दिया जाएगा बलपुरवक कैसे दुख मिलेगा जैसे कोई भी बैक्ति बिमारी नहीं चाहता है तो बिमारी उसको आता है ना तो बलपुरवक ही आता है ना कोई भी बैक्ति आइसा चाहता है मेरे उसको cancer हो जाए कोई भी आइसा बैक्ति नहीं है कि जो सोचता है कि मेरे उसको cancer हो जाए तो उनको cancer होता है फिर भी तो बलपुरवक कोई भी बैक्ति नहीं चाहता है कि हमको बुढ़ बिर्द अवस्ता बिर्द सरीर को प्राप्ट करूँ लेकिन उसको प्राप्ट करना परता है वो सरी में भी बहुत दुख है ते बहुती परकिर्टी के दोरा फोर्स किया जाता है जीप पे उनको दुख भोगने के लिए क्योंकि इस संसार में अगर आपको दुख मिलेगा तो एक व्यक्ति सोचेगा कि कोई ऐसा संसार है जहाँ पे सुख मिलेगा तो वो संसार किदर है वो संसार है अध्यात्मिक संसार भगवान कृष्ण के लोग बैकुंठ लोग जहाँ पे कुंठ नहीं है तो वो संसार जानने के लिए क्या करना परेगा एक गीता कलास समाप दोगा, आप हर चीज को भूल सकते हैं, दो चीज को याद रखिएगा, क्या याद रखना है? अगर आप एक बेक्ति जब करता है, तो वो दुख दाई शरीर नहीं मिलेगा, द्यात्मिक शरीर में ये चार परकार की भीमारी नहीं है, जन मिट्टू जराब्यादी ये नहीं है, तो ये भौतिक जो जीव है, वो शरीर में केबल रहता है, वो कुछ करता नहीं है, अनंत काल से रहने के कारण उसको दुख मिल रहा है, आसक्त हो जाता है शरीर से, अगर अपने आपको शरीर से पिर्थक मानेगा, तो उसको दुख नहीं होगा, जो सादू संद है, जो आत आपको पता नहीं चलता है, क्योंकि वह भोतिक चीज से अपने आपको फिर्थक मानते हैं, बहुते हैं यह सरी नहीं कर रहा है, ना दत्य कस्चे चित पापम, नो चेव नो सुकृतिम भीवूम। बहुते हैं, पाचमा ध्या में कस्लोग आता है, नेव किंचित क्रोमिती युक्तो मने तत्भीत, पस्यन, स्रिवियन, अस्पिरिशन, जिगरन, अस्नन, गच्छन, सपन, सोशन, परलपन, विस्रिजन, गिनन, उन्मिनिशन, निमिशन, अपी, इंद्रियानी, इंद्रियानी, इंद्रियानी, इंद्रियार्थेश, इंद्रियानी, इंद्रियानी, इंद्रियार्थेश, इंद्रियानी, इंद्रियानी, इंद्रियार्थेश, इंद्रियानी, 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 इंद्रियान सागर होता है ना भवसागर उसमें अगर नाव लेकर जाएंगे कोई तो वो जैसे जो बीच में अभी जाएगा और आपको एलिकेप्टर से जो है वो बीच में जाकर छोड़ देंगे तो अगर तेरने के लिए नहीं आया तो डूब जाएंगे उसी परगार अगर भगवत ग किता का ज्यान नहीं रहेगा तो इस संसार में डूब जाएंगे साधू संग नहीं करेंगे भक्तों का संग नहीं करेंगे तो अभी कोई व्यक्ति को तेरने के लिए आता है मांजले दूसरा इस्तिदी में तो तेरेगा निकलने के परियास करेगा समुद्र से लेकिन निकल पर नीचे गरेगा, फिर नीचे गरेगा, समुदर में आप लोग नहाए होंगे, जगनात्पुरी आप लोग जाए कभी, और जगनात्पुरी में बहुत ही सुन्दर समुदर है, अगर अगर आप नहेंगे, तो आपको नाने का भी फल मिलेगा, मतलब बहुतीक इक्षा भी होगी और अध्यात्मिक भी फल मिलेगा, तो उदर लहरे आती है, और आपको आप लहरे के भीतर थोरा अगर जाएंगे, तो आपको उठा कर बाहर फेग देगा, किनारे में देदेगा, फिर एक लहरे आएगा, आपको किनारे से निकाल कर, ले जाकर फिर समुदर में डाल तो लहरे वो जीब को क्या कर रहा है आत्मा को, इधर से उदर उठा पटक कर रहा है, लेकिन वो जीब, वो ब्यक्ति, जब तक समुदर में रहेगा, उसको 往ची स्तिति में रहना परेगा, तो बहुतिक संसान में जो जो लहरे है, वो सुक दुका ऐसे भोगना परेगा, तो उनको लहरे उनको तंग नहीं करेंगे लहरे सो एफेक्ट नहीं होगा परवावित नहीं होगा तो समुद्ध से बाहर कैसे निकलेंगे हरे क्रिष्णा हरे क्रिष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे जैसे हमारे सर्य जीवन में जब कष्ट आता है तो अगर किसी का भी सहरा नहीं मिल रहा है तो आथ खारा करके और भगवान को बुलाना चाहिए हरे कृष्णा महामंत के जब करके ठीक है जैसे दरुपती बुलाई थी न तो ऐसे अगर बुलाएंगे तो आप जो है बाहर नि हम कुछ नहीं कर रहे हैं परुपाजी से एक बार पूछे थे कि एक डिसेपल ने परुपाजी एक बार मॉर्निंग वाक में बता रहे थे कि पाप से हम कैसे बच सकते हैं तो पाप से बच सकते हैं अपने परियास से नहीं बच सकते हैं अगर भगवान की सरन में जाएंगे तो पाप से हम बज सकते हैं परुपाजी बता दे as soon as one thinks that I am doing that means he is rascal समझ गए तो अगर करेंगे हम कर रहे हैं तो हम उईसी समय में क्या बन जाते हैं मुर्क बन जाते हैं actually हम सभी काम जो है बगवान कर रहे हैं जीब के एक्षा के अनुसार तो अगर बहुतीक संसार से बाहर निकलना है पाप से मुक्ति पाना है तो हम जो है भगवान की सनन में जाएंगे भगवान भगवदीदा में बताते हैं न अहम तो आम सर्वपापेवियो वहाँ पर यहन है बोल रहे हैं कि सर्व दमान पडितज आप मेरी सरन में आओ अगर मेरी सरन में आओ जाओ चो तुम पडियास करो पाप से बचने के लिए इसान है बोलते हैं हम हमारा डीवटी है रादा राश्वियारी के सरन में आना और रादर अस्वियारी के कार्ज क्या है सभी पापों से हमको मुक्त करना वो अमरा कार्ज नहीं है अगर हम सोचेंगे हम करते हैं तो फिर प्रकृत्य क्रियामानाई नहीं गुने कर्मानी सर्वसा आंकार बिरूडा आत्मा करता हम इती मन्यते तो वहीं पे हम आंकारी हो जाते हैं समझ गे भाक जप भी अगर हम करते हैं तो अभी हमने इक्षा किया तो भगवान जो है फैसिलेटि परदान करे रहे अपने आप मन से भगवान कृष्ण के नाम अपने जीवा पे नई लासकते हैं समझ कि फॉर्स पुर्वक, आप इक्षा करेंगे, बहुगान स्वता आपके जीवा पे आएंगे, हरे कृष्णा मामंत के रूप में, तब हरे कृष्णा मामंत का जब कोई व्यक्ति कर सकता है, तो इक्षा को बदलना परेगा, जैसा कि एक स्टोडी एक मिन में बताता हूं, जैसे एक बार क्या हुआ था, कि एक बेस्या थी, ठीक है, और एक ब्रामन था, तो बेस्या का घर कहां था, और ब्रामन के घर से आगे, जैसे एक रोड मान लिजे आप, यह रोड मान लिजे, यहाँ पे एक ब्रामन का घर है, यहाँ पे एक बेस्या का घर है, तो बेस्या क ब्यासिया सोचती थी, और ब्यासिया भी ब्रामन को देखती थी, और ब्रामन भी ब्यासिया को देखते थे, लेकिन ब्रामन सोचते थे, कि देखो ब्यासिया का जिंद्गी कितना अच्छा है, ठीक है, अपना जो है, अलग अलग पुरूस के साथ उनको संक करने का अफसर पर हुआ है हम यहाँ पर पाप कर रहे हैं तो ऐसे सोश्चेच होते दोनों को जिंदगी कटी और जब दोनों को मिर्तु हुई तो ब्रामन को क्या हुआ अगरे जन्नों में बैस्या बनना परा चलो ठीक है लेकिन परुपा जी बोलते हैं कि ब्रामन को यमदुत लेने के लिए आये और बैस्या का सद्गती हुआ तो अगर हम जिस चीज के बारे मिक्षा करते हैं पूरे जिंदगी चाहें शरीर कहीं भी है वहाँ पे जो है वो शरीर हमको मिलता है और वही हमको गती होती है इसके लिए हमको हमेशा हरे कृष्णा मामन जब करने की इक्षा करनी चाहिए Hare Krishna! Hare Krishna! Krishna Krishna! Hare Hare! Hare Ram! Hare Ram! Hare Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Jai Shri Shri Radha Ras Vyari Bhagawan की Shri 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 Sita Ram Lakshman अनुमान जी की स्री स्री गोर निताय जी की स्री लब रूपाद की धन्यवाद आप सभी को